हेलो सर, नमस्कार, गुड आफ्टरनून, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो अपकमिंग वैकेंसी है रेलवे की आईटीआई बेस पे loco pilot, assistant loco pilot और टेक्नीशियन की भर्ती, जो कि दोस्तों बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सरकारी भर्ती है। इसको लेकर दोस्तों हम बात करेंगे इस वीडियो में कि कितनी भर्ती आने वाली है असिस्टेंट लोको पायलट की और टेक्नीशियन की। दोस्तों यहाँ पर आईटीआई का मौका मिलेगा फिर नहीं मिलेगा, कौन कौन से ट्रेड वाले इसमें एलिजिबल हैं, ठीक है, हम कंप्लीट दोस्तों यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन पर लेके चलते हैं और वहाँ पर हमको बताते हैं कि कौन कौन से ट्रेड वाले एलिजिबल हैं और कितनी सीटें यहाँ दोस्तों वैकेंसी आने वाली है। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले बता दें आपको लगभग साठ से पैंसठ हज़ार भर्ती आने वाली है असिस्टेंट लोको पायलट की, ठीक है, साठ से लेकर के पैंसठ हज़ार तक की जो है भर्ती आने वाली है। दोस्तों सिर्फ आईटीआई मांगा है और कुछ नहीं। जिन लोगों ने दसवीं और आईटीआई किया हुआ है उनके लिए यहाँ पर बिल्कुल सुरक्षित है रेलवे में, रेलवे डिपार्टमेंट में। तो दोस्तों यहाँ पर हम आपको कुछ पुरानी वीडियो, पुरानी नोटिफिकेशन पर लेके चलेंगे। उस नोटिफिकेशन से हम ये डिसाइड करेंगे कि या फिर इसमें कौन-कौन से ट्रेड वाले जो है इसमें एलिजिबल थे, क्या-क्या नियम शर्तें होती हैं, हम आपको कंप्लीट इस वीडियो में इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं। जितने भी आईटीआई के छात्र हैं जो इस तरह की इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं, मेरे टेलीग्राम का डिस्क्रिप्शन में ग्रुप है, जुड़ जाना। वहाँ पर हम आपको सब जितने भी इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेटिव चीज़ें हैं हम सब कुछ शेयर करते हैं और सिर्फ आपके लिए दोस्तों ये ग्रुप बनाया है आईटीआई वालों के लिए। तो आप लोग टेलीग्राम का जो है लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है, आप उसे क्लिक करके ज़रूर जुड़ जाना। आप दोस्तों यहाँ पर विस्तार से हम बात करते हैं आपको आखिर 2023 में आईटीआई की अपकमिंग वैकेंसी रेलवे में कौन सी वैकेंसी होगी। तो दोस्तों पोस्ट है असिस्टेंट लोको पायलट और टेक्नीशियन की, जो कि एक बड़ी भर्ती हो चुकी है और दूसरी भर्ती आने के चांसेस हैं हंड्रेड परसेंट। दोस्तों यहाँ पर बात करते हैं कि लगभग पचास से साठ से लेकर लगभग पैंसठ हज़ार के पद आने वाले हैं। तो दोस्तों क्या रिक्वायरमेंट है, कितने ट्रेड है, तो हम पुराने नोटिफिकेशन हम यहाँ पर डाउनलोड किए हुए हैं, जो कि हम आपको यहाँ पर कंप्लीट दिखाएंगे कैसे कैसे यहाँ पर नोटिफिकेशन आया था और इसमें क्या क्या जो है मांगा जाता है। देखिए दोस्तों यहाँ पर यह है रिक्रूटमेंट सी ई एन नंबर एक दो हज़ार अट्ठारह दोस्तों ये भर्ती आई थी। आप लोग ये मत बाद में कमेंट्स करना कि ये नोटिफिकेशन तो पुराना है 2018 का है, क्योंकि दोस्तों मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ कि इसी तरह की जो है नई भर्ती आएगी, जो कि क्या क्या नियम शर्तें हैं, कौन कौन से ट्रेड वाले इसमें एलिजिबल हैं, ये हम बताएंगे आपको, ठीक है। देखिए दोस्तों जो भर्ती आई थी ये देखिए स्टार्टिंग डेट बाईस नौ दो हज़ार अठारह से लेकर के एक दस दो हज़ार अठारह तक भर्ती भरी गई थी, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर जो वैकेंसी है थोड़ा वैकेंट वैकेंसी कुछ बढ़ी भी थी, तो कुल मिलाकर के यहाँ पर देखिए असिस्टेंट लोको पायलट की सत्ताईस हज़ार सात सौ पंचानवे सीटें थी और वेरियस पोस्ट ऑफ टेक्नीशियन के लिए छत्तीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर पोस्ट थी। तो टोटल दोस्तों वैकेंसी यहाँ पर चौंसठ हज़ार तीन सौ इकहत्तर हो जाता है, जो कि आई हुई थी। दोस्तों यहाँ पर इसके बाद हम बात करेंगे यहाँ पर सीधे कि कौन-कौन से ट्रेड वाले एलिजिबल हैं इस भर्ती में और आ, क्या है सिलेक्शन का ट्रेड, ठीक है। तो ये हम यहाँ पर दोस्तों वीडियो में बात करेंगे कम्प्लीटली, तो आप लोग जो है वीडियो बिल्कुल स्किप मत करना। दोस्तों आप देख सकते हैं RRB wise railway wise summary of vacancy, ये देखिए वैकेंसी यहाँ पर आ, पूरा डिटेल जोन में है। अहमदाबाद हो गया, अजमेर हो गया, इलाहाबाद, बेंगलुरु, भोपाल, भुवनेश्वर, बिलासपुर, चंडीगढ़, चेन्नई, गोरखपुर, गुवाहाटी, जम्मू कश्मीर, जिस तरह से रेलवे ग्रुप डी में आता है उसी दोस्तों यहाँ पर सभी जो है जितने भी डिपार्टमेंट टोटल इक्कीस जोन हैं, आर आर बी इक्कीस हैं और ये सब जगह से जो है ये निकला हुआ है। दोस्तों यहाँ पर हम चल के लेके चलते हैं आपको यहाँ पर जो कि आपका ट्रेड है, कौन कौन सा ट्रेड है। देखिए दोस्तों यहाँ पर ट्रेड है ना, डेजिग्नेशन यहाँ पर लिखा हुआ है असिस्टेंट लोको पायलट, ठीक है, असिस्टेंट लोको पायलट। दोस्तों यहाँ पर डिपार्टमेंट है इलेक्ट्रिकल और दोस्तों सब डिपार्टमेंट है ट्रैक्शन। दोस्तों यहाँ मेडिकल स्टैंडर्ड ए वन मांगा है, रिक्वायरमेंट है यहाँ पर, और हियरिंग इम्पेयरमेंट नो नो ये दोस्तों यहाँ पर। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं यहाँ पर मिनिमम क्वालिफिकेशन की, आखिर कौन कौन से ट्रेड वाले जो है इसमें एलिजिबल हैं। सॉरी दोस्तों मैं माफ़ी चाहूँगा, थोड़ा सा यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम हो चुकी है। हाँ ये खुल गया, ठीक है, सॉरी दोस्तों यहाँ पर जो ट्रेड है, देखिए दोस्तों ये ट्रेड यहाँ पर है, मैट्रिकुलेशन मतलब आपकी दसवीं पास आप होना जो ज़रूरी होता है। इसका दोस्तों यहाँ पर S S L C plus I T I, दसवीं या फिर बारहवीं, इसके बाद प्लस ITI. दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ ध्यान देना, प्लस ITI मतलब टेंथ आपके पास होना चाहिए, प्लस आपके पास ITI होना चाहिए, ठीक है, ये तो मैंने बता दिया था। दोस्तों यहाँ पर एन सी वी टी या फिर एस सी वी टी, राज्य लेवल का या फिर केंद्र लेवल का जो है आपके पास होना चाहिए। अब दोस्तों इसमें जो ट्रेड होते हैं ना, देखिए coil winder, armature and coil winder, electrician trade होना चाहिए, इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक होना चाहिए, फीटर होना चाहिए, हीट इंजन होना चाहिए, इंस्ट्रूमेंट्स मैकेनिक होना चाहिए, मैकेनिक्स होना होता है, मैकेनिक डीजल होता है, मैकेनिक मोटर होता है दोस्तों, व्हीकल। और यहाँ पर दोस्तों थोड़ा सा ऊपर जाएंगे तो यहाँ पर होगा मिल्ड ऑयल मेंटेनेंस मैकेनिक होता है, mechanic radio and TV, refrigerator and air conditioner, mechanic tractor mechanic, turner या फिर वायरमैन, या इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर हाई स्कूल, इसके बाद course completed act, course completed act apprenticeship in the trade maintained above, या फिर किसी भी ट्रेड में आपने अप्रेंटिसशिप किया है टेंथ के साथ, वो कर सकते हैं। किसके लिए ये दोस्तों यहाँ पर उसी के लिए, लोको पायलट के लिए ही, ठीक है, यहाँ पर उसी लोको पायलट के लिए भी है। दोस्तों यहाँ पर एक नोटिस है कि degree in the engineering discipline as above will be also be acceptable in L I U diploma in engineering. दोस्तों यहाँ पर डिग्री और डिप्लोमा भी यहाँ पर एलिजिबल था इसमें। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर दूसरा है मैकेनिकल ट्रेड से, मैकेनिकल के लिए यहाँ पर पोस्ट आया हुआ है, देखिए ठीक है, असिस्टेंट लोको पायलट का। और इसके लिए दोस्तों जो रिक्वायरमेंट है यहाँ पर देख देख सकते हैं आप, ये मैंने ऊपर वाला बता दिया है, दूसरा मैकेनिकल के लिए है। देखिए मैकेनिकल के दोस्तों यहाँ पर है इलेक्ट्रीशियन है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, मैकेनिक है, फीटर है, हीट इंजन है, इंस्ट्रूमेंट है, मैकेनिक है, मैकेनिस्ट है, mechanic diesel, mechanic motor, mill wire maintenance, mechanic medio radio and TV, refrigeration, tractor mechanic, turner and wireman, या फिर वही दोस्तों सेम थिंग मतलब दिया हुआ है। इसके बाद एक क्वालिफिकेशन और यहाँ में दोस्तों एक्स्ट्रा है, three year diploma in mechanical engineering या इलेक्ट्रिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स आर्ट या फिर ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग, दोस्तों यहाँ पर ये दिया हुआ है। इसके नीचे आएंगे, देखिए दोस्तों यहाँ पर टेक्नीशियन अब आ गया। देखिए लोको पायलट खत्म हो गया, यहाँ पर टेक्नीशियन की बात कर रहा है इलेक्ट्रिकल ट्रेड से, ठीक है, जनरल सर्विस है ये बी टू। अब यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं, देखिए इसमें क्या क्वालिफिकेशन मांगा है, हाई स्कूल प्लस ITI मांगा है इसमें एनसीबीटी के लिए, हाई स्कूल या फिर एनसीबीटी एससीबीटी से ITI चाहिए, ठीक है, या फिर टेंथ या फिर एक्ट अप्रेंटिसशिप चाहिए, ये दोस्तों इसके लिए टेक्नीशियन के लिए है। ये दोस्तों यहाँ पर है technician grade second third armature coil winder के लिए इलेक्ट्रिकल ये टाइप ट्रेड है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर क्वालिफिकेशन मांगा है, देख सकते हैं मैट्रिकल हाई स्कूल ITI. इसके बाद N C B T S C T से आर्मेचर या फिर वाइंडिंग से आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए, ITI जो है सर्टिफिकेट होना चाहिए या फिर अप्रेंटिसशिप होनी चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर इस तरह से यहाँ पर ये है। इसके बाद देख सकते हैं नीचे यहाँ पर ये टेक्नीशियन ग्रेड वैसे दिया है, टेक्नीशियन ग्रेड सेकंड के लिए, मैं वर्कशॉप के लिए, आर्मेचर वाइंडिंग के लिए, ब्लैक स्मिथ के लिए, ठीक है, जितने भी डिपार्टमेंट हैं तो सबके लिए दोस्तों यहाँ पर टेक्नीशियन ग्रेड ब्लैक स्मिथ, तो ये वर्कशॉप वगैरह, ब्रिज वगैरह, करेज, कारपेंटर, ठीक है। तो ये इस तरह से दोस्तों यहाँ पर आपको ITI वालों को यहाँ पर मौका मिलता है। और देखिए बहुत सारी पोस्टें हैं, आपको पता ही है कि चौंसठ हज़ार तीन सौ इकहत्तर करीब पद, पद आए हुए थे, जो कि दोस्तों यहाँ पर एक बड़ी भर्ती थी। और लगभग दोस्तों साठ हज़ार प्लस पद अभी आने वाले हैं। तो आप लोग से रिक्वेस्ट है, आप लोग बिल्कुल अच्छे से तैयारी करना, अच्छे से पढ़ाई करो। देखिए ठीक है, ये अहमदाबाद जोन आ गया। अब ये कैटेगरी वाइज देखिए अलग अलग जोन वाइज वैकेंसी दिया हुआ है। अहमदाबाद में इतनी सीटें थीं, इसके बाद अजमेर में इतने सीटें थीं दोस्तों, ठीक है, कैटेगरी वाइज है। अजमेर में देखिए इतनी सीटें फिर थी, फिर थी। इसके बाद इलाहाबाद दोस्तों यहाँ देख सकते हैं इतनी सीटें हैं, ठीक है। टेक्नीशियन और लोको पायलट दोनों जो है मिला करके दिया हुआ था। तो दोस्तों यहाँ पर आप लोग भी हम तैयारी करते रहिए। आप लोग दोस्तों साठ से लेकर के पैंसठ हज़ार के आसपास असिस्टेंट लोको पायलट की जो है भर्ती आने वाली है। चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर लेना लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। जय हिंद।